Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? I hope आप लोग सब ठीक हैं और अपनी स्टडी को अच्छी तरीके से लेके चल रहे हैं। आज के डिस्कशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे, तो पूरे लेक्चर के साथ आप लोगों ने बने रहना है। तो आइए आज का डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बात की जा रही है एक फेस्टिवल के बारे में जिसका नाम है बैखो फेस्टिवल। ये सेलिब्रेट होता है असम स्टेट में, स्पेशली ट्राइब्स के द्वारा इसको सेलिब्रेट किया जाता है। हाल ही यहाँ पे तो ट्राइब्स का नाम है, बट और जो अदर अनदर कम्युनिटीज़ हैं उनके द्वारा भी यहाँ पे एक हार्मनी सेट करने के लिए तो यहाँ पे फेस्टिवल में जो है पार्ट पार्टिसिपेट लिया जाता है। क्लियर? तो बैको फेस्टिवल याद रखना है आप लोगों ने, असम स्टेट में सेलिब्रेट होता है, स्पेशली नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में इसको as a gateway to the north east India बोला जाता है। बैको फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है एनुअली, यानी कि हर साल हम लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं, हम लोग नहीं जो ट्राइब्स रहती हैं, ठीक है। बैको फेस्टिवल जो है रभा रभा ट्राइब्स जो रहती हैं हमारे इंडिया की, जो पर्टिकुलरली ज़्यादा से ज़्यादा मेघालय में पाई जाती हैं, बट कुछ कम्युनिटी जो है इनकी वो असम में भी पाई जाती हैं। तो रभा फेस्टिवल ट्राइब्स के द्वारा इसको बैखो फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। ये सेलिब्रेशन जो है एस्पीशियस हार्वेस्ट सीजन, यानी कि जो फसल की कटाई रहती है, अगर फसल अच्छी है, ठीक है, तो हर साल ये सेलिब्रेट होता है। तो अच्छी फसल के रिगार्डिंग यहाँ पे जो है ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। जो यहाँ पे अबंडेंट क्रॉप रहती है और गुड हेल्थ के लिए ये काम आती है। सेलिब्रेट किया जाता है इसको गुड हार्वेस्ट के लिए। तो ये एक एंशिएंट ट्रेडिशन है जो आज के टाइम में भी फॉलो किया जाता है। पीपल जो है अनदर कम्युनिटीज़ के, तो यहाँ पे हार्मोनाइज होते हैं इस सेलिब्रेशन में। अब रभा ट्राइब्स के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। ये एक इंडिजीनियस मंगोलॉइड कम्युनिटी है जो नेपाल में, भूटान, थाईलैंड, म्यांमार, बांग्लादेश में भी पाई जाती है। अगर अपनी कंट्री की बात करें तो कौन कौन स्टेट में पाई जाती है, वो है असम, मेघालय एंड वेस्ट बंगाल में पाई जाती है। लैंग्वेज जो है ये इनके द्वारा जो लैंग्वेज बोली जाती है रभा पीपल के द्वारा, तो Rabha as well as Assamese language बोली जाती है। मेघालय रभा जो मोस्टली पाए जाते हैं ये गारो हिल्स डिस्ट्रिक्ट में पाए जाते हैं। ठीक, क्लियर है इतना? I hope आपको इतनी चीज़ क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करते हैं असम के बारे में। असम की लोकेशन देख लेते हैं। यहाँ पे असम देखने को मिलता है। इसको जो स्टेट की बाउंड्रीज टच करती है वो है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा और यहाँ पे मिजोरम देखने को मिलता है, और यहाँ से वेस्ट बंगाल, और इंटरनेशनल बाउंड्री यहाँ पे भूटान टच करती है। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे कैपिटल के बारे में कि असम की कैपिटल कौन सी है, वो है दिसपुर। लार्जेस्ट सिटी गुवाहाटी है। आज के टाइम में टोटल थर्टी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स हैं। बात करें यहाँ के जो गवर्नर हैं वो जगदीश मुखी हैं, चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा है। लेजिस्लेचर की बात करें तो यूनिकैमरलिज्म है।
और यहाँ पे पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें तो राज्यसभा की सात सीट्स हैं, लोकसभा की फोर्टीन सीट्स हैं। क्लियर? तो हाई कोर्ट जो है यहाँ का गुवाहाटी हाई कोर्ट है। अगर एरिया के हिसाब से देखें तो असम का रैंक सिक्सटीन है और पॉपुलेशन के हिसाब से देखें तो असम का रैंक फिफ्टीन है। इतनी चीज़ आपको क्लियर है। अगर कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डाउट को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो ये था फेस्टिवल के बारे में, बैको फेस्टिवल याद रखिएगा, असम में सेलिब्रेट होता है और कौन सी ट्राइब्स के द्वारा, रभा ट्राइब्स के द्वारा। क्लियर? नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं इंडो यूके कल्चर प्लेटफॉर्म के बारे में। अभी हाल ही में ही हमारी इंडस्ट्री के, म्यूज़िक इंडस्ट्री के जो one of the best music जो डायरेक्टर सिंगर हम बोल सकते हैं, तो music maestro A R Rahman को अपॉइंट किया गया है as a ambassador of the season of culture. Clear? तो यहाँ पे सेवेंटी फिफ्थ फिफ्थ एनिवर्सरी जो है हम इंडिया इंडिपेंडेंस डे की सेलिब्रेट कर रहे हैं इस साल। तो ऑफिशियली लॉन्च किया गया है इसको ब्रिटेन्स डिप्टी हाई कमिश्नर जो हैं to India Jan Thomason and director जो हैं इंडिया के of the British Council Barbara Wickham. Okay, season of the culture की बात करें, यहाँ पे एम क्या है कि हम लोगों ने इंडिया और यूके के कोलैबोरेशन को और स्ट्रेंथन करके चलना है। स्पेशली एरिया पे फोकस किया जा रहा है आर्ट, इंग्लिश एंड एजुकेशन में। ब्रिटिश काउंसिल डायरेक्टर की बात करें यहाँ पे Barbara Wickham, headquarters New Delhi, Delhi. Okay, अगर बात करते हैं यहाँ पे हम लोग ब्रिटेन के बारे में, ये हमारी कंट्री है। ब्रिटेन की हम लोग बात करें इंडिया के संदर्भ में आपको देखना है तो यहाँ पे आपको ब्रिटेन कंट्री जो है यानी कि यूके नज़र आ रही होगी। अगर यहाँ पे हम डिटेल में देखें, इसका जूम मैप देखें तो यह है यूके। तो यूके के आपको यहाँ पे अलग अलग पार्ट्स देखने को मिलते हैं, Scotland, England, Wales and Northern Ireland. Capital and largest city जो है वो है लंदन। मोनार्क जो है आज के टाइम में एलिजाबेथ सेकंड है। प्राइम मिनिस्टर आज के टाइम में कौन है? Boris Johnson. यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लिश चैनल किस किस के बिटवीन है, एक तो इंग्लैंड और फ्रांस के बिटवीन है। यहाँ पे आप नॉर्थ सी देख सकते हैं और North Atlantic Sea. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब हम यहाँ पे बात करते हैं ग्रेट ब्रिटेन के बारे में। यहाँ पे जो है यूके एंड ग्रेट ब्रिटेन, क्या डिफरेंस है, क्या आपको पता है? अभी हम देख लेते हैं। यहाँ पे डिफरेंस की बात करें, अगर यहाँ पे हम लोग देखते हैं Scotland, England, London and Wales, अगर इसको काउंट करें तो ये बनता है आपका ग्रेट ब्रिटेन। अगर हम नॉर्दर्न आयरलैंड को भी यहाँ पे काउंट करके चले तो बनता है यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम। अब यहाँ पे जो आयरलैंड है, ठीक है, आयरलैंड, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, तो ये ब्रिटिश टोटल अगर बात करें तो ब्रिटिश एल्सिस बोलते हैं इसको। आयरलैंड जो है ये किसका पार्ट था? यूरोपियन यूनियन का। अभी ब्रिटेन का जो है यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलना यानी कि ब्रेग्जिट हुआ। अब हम ब्रेग्जिट के बारे में देख लेते हैं आखिर ये है क्या। ब्रेग्जिट रेफर किया जाता है इसको British existing the member of the European Union, यानी कि ब्रिटेन का यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन का जो पार्ट था ब्रिटेन, उससे वो बाहर निकल गया, इसलिए इसको ब्रेग्जिट बोला गया। यहाँ पे 28 यूरोपियन कंट्रीज थी, प्लस यहाँ पे जो यहाँ बात करें यूके, क्लियर। तो यूरोपियन यूनियन का पार्ट था पहले ब्रिटेन, तो इन्वॉल्विंग इसमें 28 यूरोपियन कंट्रीज थी। इसमें फ्री ट्रेड के बारे में बात की जाती थी member countries without any check और एक्स्ट्रा चार्जेस, यानी कि टैक्स नहीं लगेगा, फ्री ट्रेड के बारे में यहाँ पे बात की जाती थी। यूके के द्वारा यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन कब किया गया? 1973 में। इसको यूरोपियन यूनियन कम्युनिटी भी बोला गया और रेफरेंडम हुआ 2016 में यूके में। अराउंड 17.4 मिलियन पीपल के द्वारा यहाँ पे ब्रेग्जिट को सपोर्ट किया गया। Thirty seven, uh, sorry, thirty one जनवरी 2020 में यूके के द्वारा यहाँ पे यूरोपियन यूनियन से बाहर निकल लिया गया आफ्टर 3 इयर्स के यहाँ पे एक स्ट्रगल के बाद। उसके बाद यहाँ पे 47 इयर्स की जो मेंबरशिप थी यूके की, फर्स्ट यूके ऐसा फर्स्ट कंट्री बना जिसके द्वारा वर्ल्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग ब्लॉक को एग्जिट किया गया, यानी कि यूरोपियन यूनियन को एग्जिट किया गया। यहाँ पे अगर बात करें विड्रॉल एग्रीमेंट के बारे में जो यूके एंड यूरोपियन यूनियन के बिटवीन था, यहाँ पे pre agree transition period until the, uh, end of 2020, clear. यहाँ पे बात करते हैं हम लोग यूके कंटिन्यू कर रहा है ओबे जो लॉज हैं, इसके रूल्स हैं यूरोपियन यूनियन के। Britain hail the triumph of the self government, ठीक है, तो सेल्फ गवर्नमेंट के ऊपर फोकस देने की बात की जा रही है और बिगिनिंग जो है new era of the friend corporation, clear. तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा ब्रेग्जिट आखिर है क्या था। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं क्रिस्टलिना जॉर्जेवा के द्वारा यहाँ पे एक अपॉइंटमेंट अनाउंस की गई है हमारी कंट्री के इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के जो डायरेक्टर है, मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जेवा, इनके द्वारा अनाउंस की गई appointment of Indian national Krishna Shri Srinivasan as a director of the Asia and Pacific department के लिए। श्रीनिवासन के द्वारा सक्सीड किया गया यहाँ पे चैंगयोंग रेई को। इनकी रिटायरमेंट जो थी उसके बाद इनके अपॉइंटमेंट जो है अनाउंस की गई। फॉर्मेशन की अगर बात करें आईएमएफ की, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जिसको हम बोलते हैं। तो आईएमएफ की फॉर्मेशन की गई 27 दिसंबर 1945 में। हेडक्वार्टर्स आज के टाइम में वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। मेंबरशिप यानी कि कौन कौन सी कंट्री पार्ट्स हैं, कितनी, अ, कंट्रीज इसके पार्ट्स हैं, वो है 190, 189 जो है यूनाइटेड नेशन कंट्रीज हैं and Kosovo. Clear. Official language जो है आईएमएफ की वो है इंग्लिश। मैनेजिंग डायरेक्टर आज के टाइम में क्रिस्टलिना जॉर्जिवा हैं। First deputy managing director Gita Gopinath, ये हमारी कंट्री की ही हैं। चीफ इकोनॉमिस्ट थे पहले ये, फिर इनको फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया गीता गोपीनाथ को। एंड चीफ इकोनॉमिक्स आज के टाइम में कौन है? फे-, फेरी ऑलिवर एंड, uh, ऑलिवर गॉरेनेचिस। क्लियर। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे पैरा वर्ल्ड कप। तो यहाँ पे एक हिस्ट्री दर्ज की गई है पैरा वर्ल्ड कप में अवनी लेखारा के द्वारा। अ, यहाँ पे इनके द्वारा टोक्यो पैरा ओलंपिक में भी इनके द्वारा जो है गोल्ड जीता गया, ठीक है।
यानी कि विनर रही है। और पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप में इनके द्वारा फिर से गोल्ड जीता गया। तो ये कहाँ पे हो रहा था पैरा वर्ल्ड कप? ये हो रहा था फ्रांस, चेट्रो चेट्रियो रॉक्स फ्रांस में, क्लियर। तो ट्वेंटी ईयर ओल्ड शूटर हैं जिनके द्वारा ये वर्ल्ड रिकॉर्ड अभी दायर किया गया है 249.6 और क्वालिफाई हो गई हैं ये 2024 का जो पैरा ओलंपिक गेम्स होंगी पेरिस में, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा फ्रिक्वेंटली बन सकता है कि 2024 के पैरा ओलंपिक गेम्स कहाँ पे होने वाले हैं, पेरिस में, क्लियर। तो अवनी लेखरा जी का नाम आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा जो अनदर पार्टिसिपे पार्टिसिपेंट्स थे जैसे अमीला बेब्सका पोलैंड से इनको सिल्वर मिला है एंड एना नॉर्मन ये स्वीडन से इनको ब्रॉन्ज ब्रॉन्ज मेडल मिला है, क्लियर। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे तियांगोंग स्पेस स्टेशन के बारे में। अभी अगर इंटरनेशनल लेवल की बात करें तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, क्लियर। तो रशिया के द्वारा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से बाहर निकल निकल गया, ठीक है। तो तियांगोंग स्पेस स्टेशन जो है ये चाइना खुद का अभी वहाँ पे डेवलप कर रहा है। तो चाइना का मैन जो स्पेस एजेंसी है उनके द्वारा अनाउंस किया गया कि थ्री एस्ट्रोनॉट जो हैं इनको डिस्पैच किया गया, यानी कि भेजा गया है सिक्स मंथ के मिशन के लिए। कंप्लीट वर्क किया जाएगा कंट्रीज़ का परमानेंट जो ऑर्बिटिंग स्पेस स्टेशन जो सेटअप किया जाना है। And Shenzhou fourteen crew crew जो है ये अभी स्टे अबॉर्ड है Tiangong station for six months के लिए। अभी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात कर लेते हैं हम लोग। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, यहाँ पे एस्ट्रोनॉट जाते हैं, ठीक है। तो क्या क्या प्रोसीजर रहेगा आने वाले टाइम में कि कौन कौन सी हम लोग सैटेलाइट्स जो है कैसे वहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे एनालाइज की जाती है, यानी कि यहाँ पे स्टडी की जाती है जाके। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है ये ये जो है हैबिटेबल है, या, यानी कि यहाँ पे जो एस्ट्रोनॉट्स है वो रहते हैं। एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट है लो अर्थ ऑर्बिट पे। ये फर्स्ट कंपोनेंट है जो लॉन्च किया गया 1998 में। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है largest human man made body है जो लो अर्थ ऑर्बिट पे है। सर्कल करती है, यानी कि अर्थ का ये जो है राउंड करती है रफली 92 मिनट्स में और कंप्लीट करती है 15.5 ऑर्बिट्स पर डे में। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो ये बिल्ड किया गया, यानी कि कॉरपोरेशन रहा अनदर कंट्रीज़ की जो स्पेस एजेंसीज हैं उनके साइंटिस्ट का, जैसे कि फाइव इंटरनेशनल स्पेस एजेंसीज इसमें इन्वॉल्व थी, जैसे नासा, जैसे हमारी कंट्री की क्या है इसरो है, वैसे ही नासा की यूएसए है, रोस कोस्मोस रशिया की है, जाक्सा जापान की है, Canadian space agency and European space agency. तो इन सबने मिलके यहाँ पे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है उसको डेवलप किया। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो सारी की सारी चीज़ें जो हैं आपके माइंड में क्लियर होनी चाहिए। अगर कोई डाउट होगा तो प्लीज़ अपने डाउट को कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि आने वाले लेक्चर्स में वो क्लियर किए जाएँ। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching my video. जय हिंद।